Hello friends, welcome to Varsha's kitchen. Friends, मैं आज आपके लिए लेके आई हूँ क्रीमी sevai kheer. पसंद आए तो लाइक शेयर करें। चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले कढ़ाई में एक चम्मच desi ghee डालेंगे, थोड़े से बादाम और काजू डाल लेते हैं। बराबर चलाते हुए इन्हें हम कलर चेंज होने तक भून लेंगे। तो ड्राई फ्रूट भून चुके हैं, इसे हम प्लेट में निकाल लेते हैं। अब उसी कढ़ाई में एक छोटी कटोरी सेवई डालेंगे। सेवई डालकर दो मिनट भूनेंगे क्योंकि सेवइयाँ हमारी पहले से ही भुनी है। अब इसमें एक कटोरी पहले पानी डाल लेते हैं। पानी डालकर सेवई को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब चार कटोरी इसमें दूध डालेंगे। तो अगर आपके पास पाँच कटोरी दूध है तो पूरा इसमें डाल सकते हैं। मेरा थोड़ा कम था तो मैंने चार कटोरी दूध डाल दिया है। बराबर मिक्स करते हुए इसमें हम अच्छे से उबाल आने देते हैं। तो पाँच से छः मिनट करीब लग जाएंगे इसमें उबाल आने तक। आप इसे कंटिन्यूसली इसी तरह से चलाते रहें। अब इसमें चार hari elaichi डाल लेंगे तोड़ के, जिससे फ्लेवर kheer में बहुत ही बढ़िया सा आएगा। और इसे अच्छे से उबलते हुए गाढ़ी हो गई है देखिए हमारी kheer, और सेवई भी देखने से लग रही है एकदम सॉफ्ट हो चुकी है। तो अच्छे से दबा के देख लेंगे, सेवई हमारी सॉफ्ट है एकदम क्रीमी। और अब इसमें एक छोटी कटोरी चीनी डालेंगे। तो जिस कटोरी से सेवइयाँ नापी थी उसी कटोरी से चीनी डालेंगे। ड्राई फ्रूट डाल लेते हैं, थोड़े से बचा लेंगे और इन्हें डालकर हम दो मिनट और पकाएंगे। तो दो मिनट में अच्छे से हमारी रबड़ीदार kheer बनके तैयार है। अब इसको हम बाउल में सर्व कर लेंगे और जो हमने ड्राई फ्रूट फ्राई करे थे उनसे गार्निश करके सर्व करेंगे। Thank you.